भारतिय संगीत का इतिहास संगीत के काल विभाजन को चार भागों में बांटा जा सकता है वैदिक काल, प्राचीन काल, मध्य काल, व्याधुनिक काल आज हम बात करेंगे वैदिक काल के बारे में वैदिक काल का समय, 2000 इसा पुर्व से 1000 इसा पुर्व तक माना जाता है इस काल में चारो वेदों की रचना हुई रिगवेद, यजुरवेद, सामवेद वधरववेद जिनमें सामवेद प्रारंब से अंत तक संगीत मैं है तथा इस वेदों के मंत्रों का पाठ भी संगीत मैं होता है वैदिक काल में सामगान होता था जिसमें पहले केवल तीन स्वरों का प्रयोग होता था जिनें उदार्थ, अनुदार्थ वस्वरित कहते थे आगे चलकर यह स्वर्थ और भड़ते गए तथा वैदिक काल में सामगान साथ स्वरों में होने लगा इसका प्रमान मारुलुक शिक्षा के एक पंक्ती में भी मिलता है सामगान के तीन भाग प्रस्ताव, प्रतिहाग, उदगीत, तीन पांग, हिंकार, मुप्त्रव, निदान तथा तीन गायक प्रस्तोता, उद्गाता और प्रती हर्ता होते थे वैदिक काल में संगीत के साथ साथ नर्ते कलावी प्रचलिन थे जिसका प्रमान नर्ते करती प्राजेन मूर्तियां है